अभी बलिया प्रखंड के ताजपुर पंचायत के एक प्रत्याशी से हमारी मुलाकात हुई है जनसंपर्क करने के क्रम में। तो गौतम जी हैं और काफ़ी समय से समाज के लिए कुछ न कुछ करते ही रहते हैं और जो भी स्थिति का सामना अगर समाज कर रहा हो उस उस समय अपनी भागीदारी सुनिश्चित करना इनका पहला कर्तव्य हमने भी देखा है। मैं बात करूंगा गौतम जी से। गौतम जी, हम आपका बहुत स्वागत करते हैं बीटी न्यूज़ में। आपसे ये जानने की कोशिश करें कि आप तो एक शिक्षाविद थे, एक व्यवसायी भी है आपके साथ जुड़ा हुआ, फिर ये चुनाव लड़ने का काम क्यों कर रहे हैं आप?
सबसे पहले तो आपका बीटी न्यूज़ का हम तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं कि आप हम तक पहुँचे, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपको। बचा बात की चुनाव लड़ने की बात, तो हमारे पंचायत की स्थिति को शायद आप भांपे होंगे। अगर पंचायत में आप हर एक गली, हर एक वार्ड में आपका सर्वे चला है। हम विगत लगभग छः माह से देख रहे हैं कि बीटी न्यूज़ हमारे पंचायत में हर एक कोने में घूम रही है। तो पंचायत की स्थिति बहुत नाजुक सी दिख रही है, इसलिए हम लोग को लगा कि अगर कुछ जनता की सेवा की जाए तो ज़्यादा बेहतर रहे।
नहीं, नाजुकता नाजुकता का मायने क्या है उसका?
देखिए, मतलब है क्या कि जितने भी फंड हैं सरकार के, गवर्नमेंट के द्वारा जितने भी फंड हैं वो धरातल पर दिख नहीं रहे हैं। जो पंचायत में हमें चाहिए वो पंचायत में धरातल पर जो आधारशिला रखा जाता है उस हिसाब से है नहीं। सिर्फ कागज़ पर उसका काम होता है और 20 से 25 परसेंट तक भी हमारे यहाँ धरातल पर कोई काम दिखने को हमारे पंचायत में नहीं मिला है। इसलिए जनता में ये रोष है कि अच्छे उम्मीदवार को चुनकर लाएं, युवा उम्मीदवार को चुन करके लाएं जो कि काम करे, शिक्षित हो, अच्छा उम्मीदवारी अपना पेश करे।
एक वक्त था, एक वक्त था जब लोग सरपंच को चुना करते थे, मुखिया को चुना करते थे, लेकिन इस बार जिम्मेदारी देने का काम करने लगे हैं और कहीं ना कहीं ऐसा भी लगता है कि चुनाव प्रत्याशी कम, आवाम ज़्यादा लड़ रही है।
देखिए, ये तो पंकज जी सही बात बता रहे हैं कि हम लोग यही जानते हैं कि सबका साथ सबका विश्वास। अगर ये है, जाति पाति से उठकर अगर हम चलें तो हमारा पंचायत आदर्श पंचायत होगा और जनता ही सर्वोपरि है, जनता ही ग्राम प्रधान है। ग्राम प्रधान तो हम लोग को अगर जनता चाहेंगे, आशीर्वाद देंगे तो हमें बनाएंगे, लेकिन मालिक तो जनता ही रहेगी। ये तो सब दिन से हम कहते आ रहे हैं, आज आपको भी हम ये बात कर रहे हैं।
आज तक तो ये लगा था कि सिर्फ ये कहने भर के रह गया कि जनता मालिक है, लेकिन आपके आश्वासन से कहीं ना कहीं मुझे भी लगता है कि आपने जो कहा है उसको करेंगे भी। खैर, आपके पंचायत की प्रमुख समस्या क्या है? तीन प्रमुख समस्या बताएं।
सबसे पहले तीन प्रमुख समस्या हम आपको पंकज जी बता दें कि हमारे यहाँ सबसे प्रथम समस्या शिक्षा को लेकर के मूलभूत शिक्षा हमारे यहाँ अच्छी तरह से सुचारू रूप से नहीं चल पा रही है।
दूसरी समस्या है स्वास्थ्य की समस्या। हमारे यहाँ स्वास्थ्य की समस्या बहुत है, जो कि पंचायत में अगर रात्रि में कभी कोई तरह से इमरजेंसी हो जाए तो हमारे यहाँ स्वास्थ्य की सुविधा है नहीं। अगर है भी तो वहाँ पर डॉक्टर की उपस्थिति नहीं होती है। तीसरी सुविधा है, तीसरी सुविधा और सुविधा हमको रोड का, सड़क का दिखने को मिल रहा है, जो कि सड़क हमारी जर्जर हो चुकी है, उस पर हमें ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा।
एक और समस्या है जिसे मैं आपको ध्यान दिलाना चाहूँगा उस समस्या की तरफ। हर वर्ष बाढ़ को झेलना पड़ता है इस क्षेत्र के लोगों को। अब तो कटाव जैसी भी विकराल समस्या यहाँ उत्पन्न हुई है। तो ऐसे में जो एजुकेशनल सिस्टम है, चाहे जो अन्य भी सिस्टम है जिसके बदौलत हम समाज का संस्कृति का को बढ़ाते रहते हैं, उसके लिए आप कुछ करेंगे क्या?
देखिए सर, सबसे पहले है कि एजुकेशन, हमने बताया कि एजुकेशन सबसे पहले मस्ट है। अगर आपके पास एजुकेशन है, शिक्षा है, तो आप कुछ भी कर पाएंगे। कटाव तो हमारा एक पीढ़ी दर पीढ़ी चलते आ रहा है और कटाव एक दियारा क्षेत्र के लिए मूलभूत समस्या बन गया है, जो कि अभी हमारे यहाँ मतलब बहुत सारे एकड़ ज़मीन, हजारों एकड़ ज़मीन
जमीन चले गए हैं, लोग का घर बचा हुआ है।
लोग लो, लोगों का घर बचा हुआ है, लेकिन वो भी लोग अभी मतलब भयभीत हैं कि आज ज़मीन गया, कल मेरा घर चला जाएगा, तो फिर हम लोग विस्थापित हो जाए, कहाँ जाएंगे, क्योंकि ज़मीन तो अब वैसा है नहीं कि कहीं जा कर के हम लोग बस जाएंगे। इसलिए हम लोग चाहते हैं कि अगर जनता हमें साथ दे, जनता मालिक हमें साथ दे, तो फिर कटाव के मुद्दे पर हम विशेष रूप से हम ऊपर तक इस बात को ले जाएंगे और कटाव को रोकने के लिए हर संभव प्रयास करेंगे।
आप चूँकि हाईली एजुकेटेड पर्सन हैं और नामांकन कराना मतलब समाज की जिम्मेदारी लेने के लिए आगे आने की जैसा होता है, और जिम्मेदारी देने का ही काम करेगी इस बार जनता, क्योंकि मुखिया बनाने के बाद हमारी जनता को हाथ जोड़ करके आपके पास बैठना पड़ता है, मतलब आपके पास नहीं, जो मुखिया चुने जाते हैं उनके पास, लेकिन जिम्मेदारी देने के बाद कान पकड़ के काम भी कराएंगे लोग।
जी। जी। देखिए सर, सबसे पहली बात क्या है पंकज जी कि अगर आपने बताया कि आप एजुकेटेड हैं, कोई भी हमारे ग्राम प्रधान चाहे हम बने या कोई भी बने, अगर वो शिक्षित हैं तो वो जनता को कान पकड़ने के लिए या कुछ बताने के लिए इच्छुक नहीं रहेंगे।
लोग प्यार से भी कान पकड़ के काम करवाते हैं।
नहीं नहीं, वो वो गल वो गलत बात है। हम हम समझ रहे हैं कि जनता हमारे मालिक हैं, हम उनके नौकर हैं। हमें जनता कुर्सी जरूर दे रही है, जनमत संग्रह जरूर दे रही है, आशीर्वाद जरूर दे रही है, लेकिन असली हक जनता का हम पर बनता है, जो ने उन्होंने हमको अपने पूरा पंचायत का दायित्व दिया है, वो दायित्व को हम कैसे निभाएं, जो कि फिर अगले कड़ी में हमें कान पकड़ के जनता कुर्सी से उतार ना दे, हम वैसा काम करना चाहते हैं।
सारे लोग, हमने देखा है कई एक पंचवर्षीय में मैंने देखा है कि लोगों के पास अगर मुद्दे की बात करें तो शिक्षा, सड़क, गरीबी, भ्रष्टाचार, रोजगार, विभिन्न प्रकार की बात गिनाते रहते हैं। और ये समस्या उन्नीस सौ बावन से लेकर के लगातार इस बार पंचायत के चुनाव में खूब हल्ला बोल मचाए हुए हैं, लेकिन किसी प्रत्याशी के द्वारा महिलाओं के लिए, छात्र छात्राओं के लिए कुछ कहा नहीं जाता है।
हाँ। देखिए, हमारे मतलब पंचायत में या ग्रामीण पंचायत की योजना जो आती है, हर एक सुविधा हमारे पास, गवर्नमेंट हर एक सुविधा देती है। बालिका उत्थान योजना है, जैसे महिला सशक्तिकरण योजना है, गवर्नमेंट के तरफ से काफ़ी सुविधा है, लेकिन हमें जानकारी नहीं होने के कारण हमारे ग्राम प्रधान जो भी आते हैं, किसी का हम कटाक्ष नहीं करना चाहेंगे, जानकारी नहीं होने के कारण अपने ओर से उसको प्रसारित नहीं कर पाते हैं, इसलिए उसका फ़ायदा हमारी जनता नहीं उठा पाती है। सरकार की अन्य सारी योजनाएँ हैं, महिला सशक्तिकरण योजना है, महिला उत्थान योजना है, बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ अभियान है, सबको देखा जाए तो ग्राम प्रधान अगर चाहे तो कुछ भी पंचायत में हो सकता है और अच्छा समाज बन सकता है, आदर्श पंचायत बन सकता है।
आपके पंचायत में एक बात और हवा में चल रही है, नशे को लेकर के, कि युवा पीढ़ी नशा के तरफ बहुत ज़्यादा।
देखिए सर, सबसे पहली बात है कि हमें हमारे सीएम साहब ने शराबबंदी योजना लागू किए हैं, उसका मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और नशा तो मतलब युवा पीढ़ी में धीरे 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 दीमक की तरह लग रही है। इस पर अगर हम लोग को ध्यान देना चाहिए, किसी तरह युवा में नशा की कमी हो, जिससे कि युवा अग्रसर हो, अपने रोजगार में आए और अच्छी वातावरण में जिए।
जल जमाव की स्थिति लगातार आपके यहाँ देखी जाती है।
जल जमाव बाढ़ का समस्या है एक, जो कि आज लगभग विगत सौ वर्षों से, हमारी तो एज तीस पैंतीस वर्ष हुई है, हमारे पिताजी हमारे दादाजी भी इस बाढ़ से पीड़ित हैं, दियारा क्षेत्र मेरा है, लेकिन इस पर सरकार कुछ काम कर रही है और अगर हमें मौका मिले तो हम भी इस पर विशेष रूप से पंचायत को काम कर कर देने का प्रयास करेंगे।
जनता के नाम कोई संदेश?
जनता के नाम मेरा संदेश यही है कि भगवती के आशीर्वाद से मैं गौतम कुमार, मेरा जो चुनाव चिन्ह मोतियों की माला छाप ईवीएम के क्रम संख्या एक पर अंकित है। अगर हम अच्छा लगें, अच्छा हैं, सब तरह से सुसज्जित दिखें, कर्मठ दिखें, तो आपका बेटा, आपका गौतम कुमार आपसे यही अपील करता है कि एक बार हमें मौका दें, हम पंचायत को सु, सुसज्जित और संगठित और साथ में आदर्श पंचायत बनाकर देने का प्रयास करेंगे। इसके लिए बहुत बहुत जनता का आभारी रहेंगे हम।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो ये थे गौतम कुमार, जिन्होंने स्पष्ट तौर पे कहा है कि जनता का आशीर्वाद मिलता है तो पंचायत ताजपुर को हम आदर्श पंचायत के रूप में बनाने का काम करेंगे और ये गौरव ताजपुर की जनता के माथे पे चढ़ाएंगे। अब बने रहिएगा BT News Bihar के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।